देखो सबका अपना अपना चॉइस होता है। कुछ लोगों का मन होता है कि बड़े कंपनी में इन्वेस्टमेंट करना है क्योंकि वो सेफ़ रहती हैं, और कुछ कुछ लोग ऐसे भी मतलब अफवाह फैलाते हैं कि अपना सबसे ज़्यादा पैसा जो है मतलब 80% पैसा जो है आप लार्ज कैप स्टॉक में रखो और जो 20% बचा हुआ है वो पैसा ही आप केवल छोटे मोटे स्टॉक में रखो। मैं आपको बोलूँगा ये फार्मूला 101% गलत है। जो बोलता है उससे रिटर्न एग्रीमेंट, लीगल एग्रीमेंट लिखवा कर ले लो पहले, क्योंकि ये जो 80% आपको जहाँ पर पैसा लगाने बोला है ना, ये वो कंपनी है जो 50 साल क्या 100 साल बाद भी आपको मतलब मैं आपको बता दूँगा कि एक नॉर्मल रिटर्न ही निकाल के देगा। और जो और उतना उतना साल भी रहेगा कौन, ये भी तो देखना है ना, कौन रहेगा। और एक चीज़ और, जो small-cap मिड कैप है वो आपको 5 साल में 10 साल में बहुत ज़्यादा पॉजिटिव रिजल्ट निकाल के दिखाते हैं। तो मैं आपको चैलेंज कर सकता हूँ, या तो फेस टू फेस चाहे जैसे आप चैलेंज एक्सेप्ट करना चाहो कर लो। मैं आपको बता देना चाहता हूँ स्टॉक मार्केट में जितने भी बड़े-बड़े लोग हैं जो इन्वेस्टमेंट करते हैं वो ज़्यादातर अपना पैसा जो है small-cap मिड कैप में ही रखते हैं, ज़्यादातर पैसा। पहली चीज़, चलो छोड़ो उसको। दूसरी चीज़, अगर उन्होंने सबसे ज़्यादा पैसा बनाया है स्टॉक मार्केट से और ये सच है, तो ये भी उतना ही सच है कि उन्होंने अपना पैसा लार्ज कैप में नहीं लगाया होगा, ये भी उतना ही सच है, ठीक है। तो इसलिए मैं आपको बोलता हूँ थोड़ा देख के सोच समझ के काम कीजिए। अब यहाँ पर देखेंगे डॉली खन्ना पोर्टफोलियो, ये आज खबर आई है डॉली खन्ना पोर्टफोलियो। इसका आप मुझे फुल फॉर्म क्या बोलते हैं आप कमेंट कीजिएगा, ठीक है, कमेंट कीजिएगा। तो ये एक अच्छे खासे बड़े इन्वेस्टर हैं और इनके पोर्टफोलियो में ज़्यादातर मल्टीबैगर स्टॉक ही होते हैं। तो यहाँ पर आपको जानकारी भी दी गई है। अभी केवल मैं केवल फर्स्ट और सेकेंड लाइन पढ़ूंगा, आपको दुनियादारी समझ में आ जाएगा डॉली खन्ना के बारे में। यहाँ पर देख सकते हो, is known for investing in small cap stocks that tend to generate very good return in the long term. अब आप देख लीजिए यहाँ पर ये केवल small-cap स्टॉक्स में इन्वेस्टमेंट करने के लिए जाने जाते हैं। और मैंने आपको बोला ना, जितने भी बड़े लोग हैं, आप बड़े-बड़े प्लेयर को उठा लो ना, राधा किशन दमानी जी की कर-, खुद की कंपनी ना, उठा लो उनको, उनसे पूछ लो। लेकिन हाँ, हम डीमार्ट को कंसिडर नहीं करेंगे, नहीं करेंगे, क्योंकि उन्होंने डीमार्ट जिस पैसे से बनाया है ना, वो पैसा small cap mid cap penny stock से ही आया है। ये भी तो सोचो, समझ रहे हो ना। तो इन्होंने कुछ ऐसे स्टॉक है जिन्होंने खरीद रखा है और इस क्वार्टर में भी ये खरीद रहे हैं। कंपनी का नाम यहाँ पर ही दिया गया है, Chennai petroleum corporation, Manali petrochemical आपको बताया जा रहा है, और नेशनल ऑक्सीजन। ये तीन ऐसे स्टॉक है जहाँ पर ये और ज़्यादा खरीद रहे हैं, और ज़्यादा खरीद रहे हैं। अब देखो जितने भी स्मार्ट इन्वेस्टर होते हैं ना, मतलब जो अपने आप को मानते हैं कि मैं बहुत ज़्यादा ये हूँ वो हूँ ऐसे वैसे, तो वो आपको बड़े स्टॉक्स बताएंगे। एक फार्मूला बताता हूँ, कोई भी इंसान अगर आपको लार्ज कैप स्टॉक खरीदने के लिए बोल रहा है, समझ जाओ कि भाई वो ना बाज़ार में आज तक कुछ किया है ना वो करना चाहता है, क्योंकि लार्ज कैप स्टॉक भागते ही नहीं है और ना ही भागने वाले हैं।
अभी अभी रिसेंट में जो कंपनी खरीद रहे हैं ये मोंटी कार्लो फैशन, ये मोंटी कार्लो फैशन जिसका मार्केट कैप अभी बहुत छोटा है, 1600 करोड़ का ही है आजू बाजू में। ये कंपनी आपको 2% का डिविडेंड भी निकाल के देता है। ये कंपनी टेक्सटाइल के लिए काम करती है और तो और ये कंपनी को काफ़ी अच्छा ऑर्डर भी मिला है और यहाँ पर ही इन्होंने इन्वेस्टमेंट करना स्टार्ट किया है, देख लीजिए। तो ये बहुत छोटी कंपनी है, 1600 करोड़ का मतलब क्या है, बहुत छोटी कंपनी है। जो लोग लार्ज कैप कंपनी खरीदते हैं 2 लाख, 3 लाख, 4 लाख, 5 लाख, 20 लाख करोड़ की, वो इतनी बड़ी बड़ी कंपनी उठाते हैं। ये है मोंटी कार्लो फैशन, देख लीजिए। तो अब ये स्टॉक चलना स्टार्ट किया है और 400% का रिटर्न निकाल के तो दिखा रखा है। अब ये कंपनी जो है मैं आपको बता दूं, अमेज़ॉन, फ्लिपकार्ट, मिंत्रा, जितने भी ऑनलाइन के बड़े-बड़े प्लेयर हैं सबके साथ कंपनी मिलके काम कर रही है। और ऑनलाइन ये कंपनी जैसे ही अपना सेल्स करना स्टार्ट किया भाई 90% इम्प्रूवमेंट दिखा इनके सेल्स में, 90%। मतलब कंपनी प्रोडक्ट बनाते बनाते थक गई। ये जो बड़े बड़े कंपनी उन्होंने बोला क्या कर रहे हो, जल्दी जल्दी काम करो, क्योंकि इतना ऑर्डर ही आ गया ना। आप ऑनलाइन अब जानते हो ऑनलाइन की दुनिया बहुत मतलब बड़ी है, तो वहाँ से तो कंपनी ऑनलाइन भी जुड़ चुकी है और काफ़ी अच्छा प्रॉफिट भी कर रही है कंपनी। उसके बाद जुआरी इंडस्ट्री, केवल 400 करोड़ का मार्केट कैप है, केवल 400 करोड़ का। रियल एस्टेट के लिए, कंस्ट्रक्शन के लिए, इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए, रेल, रोड, ब्रिज, सभी कुछ के लिए कंपनी काम करती है। 1% से ज़्यादा तो ये कंपनी केवल डिविडेंड देती है, इतना ज़्यादा कंपनी के पास कैश फ्लो है। अभी कंपनी ऊपर से नीचे के लेवल में काफ़ी ज़्यादा गिरा हुआ है, तो इस कंपनी में भी उन्होंने माल ख़रीदा है, देख लीजिए। तो अगर आप बड़ा रिटर्न चाहते हो ज़िंदगी में, अगर कुछ बड़ा करना चाहते हो और आपको फिर कुछ बड़ा करने के लिए ना बड़ी सोच की ज़रूरत पड़ेगी, कैलकुलेटेड रिस्क लेना पड़ेगा आपको। आधा से ज़्यादा लोग पता है रिलायंस में कंपनी में पैसा लगा के बोलते हैं कि सर ये 10 गुना तो हो जाएगा ना। मैं बोलता हूँ ऐसे बोलने में, ऐसे सोचने में आपको थोड़ा सा भी घबराहट फीलिंग हुआ, भाई 20 लाख करोड़ की कंपनी है, आप ऐसे कैसे कुछ बोल सकते हो। अब देखो इन्होंने जो पहला जो टेक्सटाइल वाला स्टॉक खरीदा मैंने आपको बताया, ये चाहते तो ट्राइडेंट में भी पैसा लगा सकते थे ना, क्यों नहीं लगाए? क्योंकि पूरी दुनिया ट्राइडेंट पे पैसा लगा रखी है। तो कुछ लोग हैं ना अलग होते हैं, उनके ब्लड में जो डीएनए मतलब जो होता है ना वो थोड़ा अलग होता है। बाकी आपकी मर्ज़ी रहेगी आप कौन से स्टॉक्स में पैसे लगाते हो, कैसे कंपनी में पैसे लगाते हो। मैं आपको बोलूँगा कि अगर आप हर साल केवल 20% का रिटर्न चाहते हो, हर साल 20-25% का रिटर्न, तो लार्ज कैप कंपनी में पैसा लगाओ, कोई टेंशन नहीं है। लेकिन गलती से अगर आप सोच रहे हो बड़ा रिटर्न चाहिए और लार्ज कैप कंपनी में पैसा लगा दिया, तो मैं आपको बोलूँगा कि आप गलत जगह पैसा लगा रहे हो। बाकी सबका अलग-अलग सोच होता है। और अगर आप स्टॉक मार्केट में नहीं तो अपना डीमेट अकाउंट एंजल में ओपन कर सकते हो, जहाँ पर आपका डीमेट अकाउंट बिल्कुल फ्री, डिलीवरी चार्जेस फ्री, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगता है, वो भी इंट्राडे में। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, मिनटों में जाकर अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन कर सकते हैं।